बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं property locator यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका होस्ट उसामा खुर्शीद। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए जो प्रॉपर्टी लेकर आया हूं ना, बहुत ही कमाल का और एक कंप्लीट लेविश किस्म का परफेक्ट हाउस है, जिसमें सेवन बेडरूम बनाए गए हैं कंप्लीट बेसमेंट के साथ। दो बेडरूम इसके ग्राउंड फ्लोर पे, थ्री बेडरूम्स को फर्स्ट फ्लोर पे बनाया और दो बेडरूम ही इसके बेसमेंट में बनाए गए हैं। और इसी के साथ तीन बड़े साइज़ के किचन भी आपको इसमें मिल जाते हैं। और घर को बहुत ही खूबसूरती से कंस्ट्रक्ट किया गया है मॉडर्न लाइन में, जिस तरह के आप इसका फ्रंट एलिवेशन देख ही सकते हैं। सो मेक श्योर इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है आपने। सोलह करोड़ पचास लाख रुपये इस घर की डिमांड की गई है। और इसकी लोकेशन की सबसे पहले मैं अगर बात कर लूँ ना, तो ये बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे इतना नियरेस्ट है पार्क के कि जब आप इस घर को फिजिकली विजिट करेंगे तो आपको आइडिया होगा। एक तो इसकी लोकेशन और दूसरा D H A Fairways commercial, D H A Raya और D H A golf course के भी बिल्कुल नियरेस्ट घर लोकेटेड है और मेन बुलेवार्ड से भी ज़्यादा दूर ये घर नहीं है। ओवरऑल लोकेशन इसकी बहुत टॉप नॉच बनती है और इसका घर का जो इंटीरियर है वो भी खूबसूरत ज़बरदस्त किया गया है। सो मेक श्योर इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो अब हम चलते हैं और इस घर का हाउस टूर स्टार्ट करते हैं। अंदर जाने से पहले आप देख रहे होंगे कि कितनी खूबसूरती से कंटेम्प्रेरी डिज़ाइन में इस घर के फ्रंट एलिवेशन को तैयार किया गया है और इसी तरीके से इसका इंटीरियर अंदर आपको देखने को मिलेगा। यह है इसका आउटर लॉन एरिया। सामने वाली वॉल पे आप देख सकते हैं खूबसूरत प्लांटेशन की हुई है और टाइल्स का वर्क है। ये इसका मेन एंट्रेंस गेट है जिसको लाइट ग्रे कलर में पेंट किया गया है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है इसका कार रैम्प, जहाँ पे कम्प्लीटली जो फ्लोरिंग है वो टाइल्स की की गई है। इधर से मैं आपको इस घर का लेविश एलिवेशन अगेन दिखा देता हूँ। इधर से जब आप इस घर में एंटर होते हैं तो कुछ इस किस्म का ह्यूज एलिवेशन आप एक्सपीरियंस करते हैं। डिफरेंट लाइट कलर की स्कीम के साथ इसके एलिवेशन के डिज़ाइन को तैयार किया गया है। और जब आप इसमें एंटर हुए ना, तो एक और मैं कमाल की चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, वो है इसका कार पोर्च। यहाँ पे आप तीन से चार गाड़ियों को बहुत इजीली पार्क कर सकते हैं। काफ़ी स्पेशियस जगह यहाँ पे बनाई गई है गाड़ियों के लिए। और ऊपर सीलिंग का डिज़ाइन भी आप देख लें खूबसूरत, और सामने इसका जो कार पोर्च का डिज़ाइन है वॉल का, वो भी आप चेक कर सकते हैं। मज़ीद घर में एंटर होकर लेफ्ट साइड पे इसका ये कोर्ट यार्ड एरिया है, या जिसको आप लश ग्रीन एरिया बोलना चाहें या इनर लॉन एरिया बोलना चाहें। कई लोग मुझे कहते हैं कि भाई ये कोर्ट यार्ड एरिया होता है या गार्डन होता है, तो जो आपको बेहतर लगता है आप इसको बोल सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि एक ही वर्ड को हम यूज़ करें। एंड अगेन इसका एलिवेशन और एक और जो कमाल की इसका फीचर है ना घर का, वो ये है कि इसकी एंट्रेंस लॉबी देखें, एंट्रेंस देखें, माशाल्लाह कितनी ह्यूज साइज़ की बनाई गई है और काफ़ी बड़े साइज़ का इसका मेन डोर कंस्ट्रक्ट किया गया है। ओवरऑल प्रीमियम क्वालिटी का घर आपको ये मिलता है। और जब आप इस घर में एंटर हुए हैं ना, तो बहुत ही लेविश और सुपर स्पेशियस इसकी ये डबल हाइटेड लॉबी है, जिसमें खूबसूरत सामने आप इसका शैंडलियर देख रहे हैं सेंटर में, और ये राइट साइड पे सामने देख रहे हैं आप ग्लास और ट्रैवर्टिन स्टोन का यूज़ करके वॉल को डिज़ाइन किया हुआ है। ये है इसके स्टेयर केस जो कि आपको फर्स्ट फ्लोर और बेसमेंट में एक्सेस देती हैं। तो अब हम इसके ग्राउंड फ्लोर के प्लान को डिस्कस करेंगे और उससे पहले मैं बता दूं इस लॉबी के सारे एरिया में नोवा पेंट का यूज़ किया गया है। व्यूअर्स, लेफ्ट साइड पे ये है इसका ड्राइंग रूम और सामने खूबसूरत इसकी फीचर वॉल।
बहुत ज़बरदस्त तरीके से यहाँ इसके शैंडिलियर को लगाया हुआ है और लाइट ग्लोब्स बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। और यहाँ नोवा पेंट अगेन आपको देखने को मिलता है। इलेक्ट्रोलक्स कंपनी के इन्वर्टर इसी पूरे घर में है और वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए यहाँ पे विंडोज़ को भी बना दिया गया है। एंड ओवरऑल यहाँ से ड्राइंग और डाइनिंग को आपस में कंबाइन किया गया है। ड्राइंग और डाइनिंग की ये स्पेस है और ये जो आप देख रहे हैं सेंटर पे राइट साइड राइट और लेफ्ट साइड पे रॉड्स लगे हुए हैं। इसके आगे वाला एरिया है वो डाइनिंग के लिए बनाया गया है और डाइनिंग की जो वॉल है सामने मिरर की डिज़ाइन करके बहुत ही खूबसूरती से डेकोरेशन की गई है। लेफ्ट साइड पे ऑब्वियसली वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ आपको अगेन मिल जाती हैं। डाइनिंग के लिए सेपरेट एंट्रेंस आपको यहाँ से भी दी गई है, लेकिन अब हम इस घर का जो फर्दर प्लान है वो यहाँ से आगे बढ़कर देखेंगे। और यहाँ से जब हम आगे आते हैं तो यहाँ से आप कुछ फुटस्टेप्स नीचे उतरते हैं तो इसका पाउडर रूम है, ये हम नीचे बेसमेंट में जाते हुए देखेंगे। ये है इसके लिविंग एरिया के पार्टीशन, जिसमें आप देख लें ग्लास का यूज़ किया हुआ है। आप इसमें आगे आएंगे तो बिल्कुल सामने इसकी खूबसूरत मीडिया वॉल और यहाँ से काफ़ी स्पेशियस इसकी जगह आप देखते हैं। सेंटर में खूबसूरत इसका आप शैंडिलियर बोल लें या हैंगिंग लाइट बोल सकते हैं। और अगेन वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए ऑब्वियसली आपको विंडोज़ दी गई हैं। इधर राइट साइड पे कॉर्नर पे आप देख रहे होंगे इलेक्ट्रिक फायर किट को बनाया गया है और यहाँ पे आपको स्टोरेज कंपार्टमेंट भी दिए गए हैं। टीवी कंसोल आप इसको बोल सकते हैं, जो कि मीडिया वॉल के नीचे ही बनाया गया है। एंड आगे आएंगे तो पार्टीशन के ऑपोजिट साइड पे आप देख रहे हैं इसका खूबसूरत काफ़ी स्पेशियस किचन। किचन को मैं हार्ट ऑफ the house बोलता हूँ, क्योंकि समटाइम्स और ज़्यादातर जो घर फाइनल करना होता है वो फीमेल्स ही होती हैं और अगर उन्हें घर का किचन ही पसंद ना आए तो घर जितना मर्जी खूबसूरत हो वो कभी भी इस चीज़ को प्रेफर नहीं करती हैं। तो ये उनके लिए तो बहुत ही ज़बरदस्ती चीज़ है ना। देखें कितना स्पेशियस है और काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज की आपको जगह मिलती है। कोरियान का यूज़ किया गया है स्लैब्स पे और यहाँ से पे ऊपर आपको ए सी भी मिल जाता है भाई। और यहाँ राइट साइड पे देखेंगे टू डोर रेफ्रिजरेटर, बेकिंग और माइक्रोवेव ओवन और अगेन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्टोरेज के लिए स्पेस आपको दी गई है। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो ऑब्वियसली ये है इसका वेट किचन, जिसको आप सर्विस किचन भी बोल सकते हैं। ऊपर ये है इसका किचन हुड और ये है इसका five stove burner, Race company की एसेसरीज को लगाया गया है। आगे बढ़ेंगे और इसके जो ग्राउंड फ्लोर के बेडरूम्स हैं उनको आप जल्दी जल्दी से देख लेते हैं। कोशिश करूंगा कि वीडियो को ज़्यादा लंबा ना होने दूं, क्योंकि आप में से कई लोग कहते हैं कि कम टाइम में ज़्यादा बताया करें, तो मेरी कोशिश यही होती है, लेकिन फिर भी जितना कोशिश करूँ थोड़ा टाइम लग ही जाता है। ये इसका मास्टर बेडरूम है ग्राउंड फ्लोर का, जिसमें सामने खूबसूरत इसकी बेड वॉल देख लें, जहाँ पे सॉफ्ट कुशनिंग और ग्लास के कॉम्बिनेशन से इसको डिजाइन किया हुआ है। सेंटर में ब्रास की ये जो स्ट्राइप है देखें कितनी खूबसूरत लग रही है, मैं आपको इधर से दिखाता हूँ, ये देखें। और ये मून शेप के यहाँ पे आपको लाइट ग्लोब्स लगे हुए मिलते हैं। लेफ्ट साइड पे वेंटिलेशन पर्पस के लिए विंडोज दी गई हैं। और इधर से इस बेडरूम का जो फर्दर प्लान है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जो इसकी कमाल की चीज़ है ना वो ये दिखाता हूँ कि वार्डरोब को यहाँ पे सेपरेटली बनाया गया है। ये देखें, प्राइवेसी देखें कितनी ज़्यादा है इस बेडरूम में कि वार्डरोब में स्टोरेज के लिए आप जो भी चीज़ रखना चाहें करके यहाँ से डोर को अपने क्लोज कर सकते हैं। और जबकि आपको वॉशरूम इस साइड पर दिया गया है, बहुत ही खूबसूरत सामने आप देख सकते हैं मिरर डिज़ाइन और पीछे इसकी जो वॉल की डिज़ाइनिंग की गई है वैनिटी खूबसूरत टेक्सचर के साथ। और ये है इसका क्यूबिकल शावर रूम, ये नीचे टाइल का टेक्सचर भी देख लें और इसका जो कॉम्बिनेशन है वो देखें कितना ज़बरदस्त लग रहा है। रेन शावर ऊपर लगा हुआ है, एग्जॉस्ट फैन भी और वॉल फिटेड कमोड। वाइट्रा कंपनी की पूरे घर में वॉशरूम एसेसरीज आपको मिलती हैं इस घर में। इधर से बाहर आएंगे तो लेफ्ट साइड पे होते हैं तो ये सेकंड बेडरूम, जिसको नॉर्मली चाइल्ड बेडरूम भी बोला जाता है। ये इसकी बेड वॉल का डिज़ाइन भी आप यहाँ से देख लें, ऊपर लाइट ग्लोब्स लगे हुए हैं। बेड वॉल की राइट साइड पे अटैच वॉशरूम और यहाँ पे फ्लोरिंग कंप्लीटली वुडन की है। ये है जी इसके वॉशरूम का डिज़ाइन, जिसमें ये वैनिटी का डिज़ाइन भी देख लें, ये स्टोरेज के लिए भी आप जगह यूज़ कर सकते हैं। और ये है ऊपर इसका एल ई डी मिरर, आगे wall fitted commode, cubicle shower room और राइट साइड पे वार्डरोब के लिए स्पेस को बनाया हुआ है। सो ये है जी इसका अटैच्ड वॉशरूम। सामने आप देख लें ए सी लगा हुआ है, सीलिंग का डिज़ाइन, और ये लेफ्ट साइड पे है इसकी मीडिया वॉल। सो व्यूअर्स, ये है इसका कंप्लीट ग्राउंड फ्लोर के लेआउट। अब हम चलते हैं और देख लेते हैं जी इसका बेसमेंट का प्लान, फिर मैं आपको इसके फर्स्ट फ्लोर पे ले चलूँगा। अब हम बेसमेंट में नीचे उतरते हैं तो बेसमेंट में उतरते ही बिल्कुल सामने आपको दिया गया है पाउडर रूम। पाउडर रूम में आप जैसे एंटर हुए हैं यहाँ राइट साइड पे ये इसका वॉल फिटेड कमोड है और वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ भी इधर दे दी गई हैं। साथ में ये इसकी वैनिटी है और ऊपर एल ई डी मिरर को लगा दिया गया है। ये है व्यूअर्स इसका पाउडर रूम। और इधर से बाहर जब आते हैं तो काफ़ी बड़ा और साइज़ का आपको लॉबी का एरिया नज़र आता है। मज़ीद आगे चलेंगे और अब हम इसका देखते हैं बेसमेंट का प्लान। आप व्यूअर्स जैसे बेसमेंट में नीचे आते हैं बिल्कुल सामने इसके बेसमेंट में लिविंग एरिया आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है। और यहाँ से लेफ्ट साइड पे होंगे जो सबसे कमाल की चीज़ है ना, वो मैं आपको दिखाता हूँ। नॉर्मली बेसमेंट में भी इतने बड़े साइज़ का किचन बनाया नहीं जाता, लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉपर किचन की अमेनिटीज़ के साथ ये फिक्सिंग किचन की देखने को मिलती है। ऊपर किचन हुड देख लें, फिर उसका <clears throat> थ्री स्टोव बर्नर देख लें, और ये लेफ्ट साइड पे जो है ये आप इसका वॉश बेसिन देख लें और स्टोरेज की जगह देखें कितनी ज़्यादा दी हुई है। ये सॉफ्ट टच के साथ यहाँ पे इसकी स्टोरेज कंपार्टमेंट्स बनाए हुए हैं, ये मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ। और यहाँ से आगे आएंगे तो ये है काफ़ी ह्यूज साइज़ का इसका स्टोर रूम। जितना बड़ा ये घर है उसके अकोमोडेशन को माइंड में रखते हुए इसके काफ़ी बड़े साइज़ के स्टोर रूम को भी डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पे अगेन आपको लाइट ग्रे कलर में नोवा पेंट में देखने को मिलता है। स्टेयर्स के नीचे काफ़ी ज़बरदस्त स्पेस आपको अगेन दी गई है। और यहाँ पे आप सिटिंग बनाना चाहें या प्लांटेशन या प्लांटर्स वगैरह लगाना चाहें तो उसके अकॉर्डिंगली आप इसको जैसे मर्जी यूटिलाइज़ कर सकते हैं, जगह आपको दे दी गई है। और ये इसका लिविंग एरिया है। लिविंग एरिया में जब आप एंटर हुए हैं तो ये राइट साइड पे इधर संकन एरिया है बेसमेंट में, जो कि ज़बरदस्त कमाल की चीज़ है, जो कि स्मोकर्स हजरात हैं वो बड़े इजीली इस यहाँ पे बैठ के बेसमेंट एरिया में स्मोकिंग कर सकते हैं और वेंटिलेशन का भी कोई मसला नहीं है। यहाँ पे भी विंडोज़ आपको दी गई हैं, सामने भी विंडो दी गई है वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए। और अब मैं दिखाता हूँ इसकी ये खूबसूरत किस्म की मीडिया वॉल का डिज़ाइन। सेंटर में लग्जरियस शैंडिलियर है और सामने लाइट वुडन टेक्सचर में सामने आप देख सकते हैं इसकी मीडिया वॉल को डिज़ाइन किया हुआ है। और सेंटर में जो लाइट का इफेक्ट दिया गया ना, ये भी बड़ा खूबसूरत लग रहा है बहुत। और यहाँ से बाहर आते हैं तो सामने वॉल पे जब आप देखते हैं तो ट्रैवर्टिन स्टोन और ग्लास के कॉम्बिनेशन से वॉल की डिज़ाइन किया हुआ है। लेफ्ट साइड पे नोवा पेंट है कम्प्लीटली। और यहाँ से मजीद जब हम आगे आते हैं तो प्रॉपर ये जो इसका संकन एरिया है, इधर से इसकी एंट्रेंस दी गई है। और ये जो सामने वाला बेडरूम है, इधर से भी आप अपने संकन एरिया को एक्सेस कर सकते हैं। इस बेडरूम के राइट साइड पे ये मीडिया वॉल देख रहे हैं और ये है जी थोड़ी सी डार्केस्ट टोन में इसकी bed wall, flooring completely wooden की रखी हुई है। और ये है एक चीज़ यहाँ पे ज़रा देखिएगा कि डार्केस्ट टोन में इसकी बेड वॉल है और लाइट कलर पैटर्न पे इसके वॉशरूम को डिज़ाइन किया हुआ है, जिसमें ये वैनिटी और ऊपर जो मिरर का डिज़ाइन है ये भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। Cubicle shower room, wall fitted commode and jacuzzi की प्रॉपर स्पेस बनाई गई है। और पीछे टाइल का जो कलर है वो आप देख लें, नीचे फ्लोरिंग लाइट कलर में है और सामने जो वॉल की टाइलिंग है वो की गई है डार्क कलर में, यानी लाइट और डार्क कलर में अच्छे तरीके से प्ले किया गया और खूबसूरत लग रही है, बहुत ज़बरदस्त चीज़। वार्डरोब के लिए काफ़ी स्पेस है, ये वार्डरोब्स आगे मरकरी ग्लास को लगाया गया है और इसको आप ओपन करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको ओवरऑल मिल जाती है इस बेडरूम में। काफ़ी बड़े साइज़ के बेडरूम है व्यूअर्स। और ऐसे ही इसका ये जो सेकंड बेडरूम है ये भी काफ़ी बड़े साइज़ का है। इसमें ये चेक करें, ये देखें, ये इसकी बेड वॉल अगेन ये थोड़ी डार्केस्ट टोन में है, जहाँ पे सॉफ्ट कुशनिंग भी है, ब्रास भी है, वुड वर्क भी है और ग्लास वर्क भी किया हुआ है। यानी घर को खूबसूरत बनाने में तो कोई कमी छोड़ी नहीं गई। और यहाँ वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ हैं जिसके बैक बाहर वाली साइड पे संकन एरिया है, यानी सफोकेशन के तो नामो निशान ही नहीं है ना इस घर में। इतनी ज़बरदस्त वेंटिलेशन इस पूरे घर में आपको मिलने वाली है। ये मीडिया वॉल और बैक साइड पे अब मैं आपको ले चलता हूँ जी इसके अटैच्ड वॉशरूम में। ये देखें राइट साइड पे वैनिटी का डिज़ाइन देख लें कितना ज़बरदस्त लग रहा है, ये चेक करें। और एल ई डी मिरर को लगाया हुआ है। अगेन यहाँ पे आपको वेंटिलेशन पर्पस के लिए विंडोज़ दे दी गई हैं, कोरियान का यूज़ यहाँ किया हुआ है। सामने वॉल फिटेड कमोड है, स्टोरेज के लिए यहाँ वॉल के सेंटर में जगह बनाई गई है। आप यहाँ पे शैम्पू, साबुन या इस तरह का कोई भी फेस वॉश वगैरह चीज़ें यहाँ पे अच्छे तरीके से प्लेस कर सकते हैं। और ये है इसका क्यूबिकल शावर रूम। अगेन उसी पैटर्न में जिस तरह आपने पिछले बेडरूम के अटैच वॉशरूम में देखा काफ़ी ज़्यादा आपको स्पेस मिल रही थी वार्डरोब के लिए, वही स्पेस आपको इस बेडरूम में भी मिल रही है। और इसी के साथ हमारे इस घर का जो ग्राउंड फ्लोर है उसका भी हाउस टूर कंप्लीट हो जाता है। अब हम चलते हैं और देख लेते हैं, बल्कि मैं एक दफ़ा यहाँ से आपको थोड़ा सा दिखा दूँ कि ये कितनी स्पेशियस जगह है। ये देखें काफ़ी स्पेशियस जगह है, सामने वाटर टैप को भी लगाया गया है। ये बड़ी कमाल की स्पेस है। और अब हम चलते हैं और देखते हैं जी इसका फर्स्ट फ्लोर का प्लान।
सोलह करोड़ पचास लाख रुपए डिमांड है इस घर की। अगेन मैं रिपीट कर दूं, लोकेशन की बात करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त लोकेशन है। पार्क अगर आपको नियरेस्ट चाहिए, मार्केट आपको नियरेस्ट चाहिए, भाई फेयरवेज कमर्शियल आपको नियरेस्ट चाहिए, गोल्फ कोर्स राया, तो इस घर को ज़रूर वो लोग कंसिडर कर सकते हैं जो कि सेवन बेडरूम की अकोमोडेशन को इस वक्त फाइंड आउट कर रहे हैं मार्केट में। ये देखें, मैं करीब से दिखा रहा हूँ इस वॉल का डिज़ाइन ट्रैवर्टिन स्टोन के साथ, ग्रेनाइट है फ्लोरिंग पे कम्प्लीटली। स्टेयर से ऊपर आए हैं तो अगेन आपको यहाँ स्पेस मिलती है, इसको आप लॉन्ड्री एरिया भी बना सकते हैं क्योंकि सामने वाटर टैप को भी लगाया गया है। और यहाँ से लेफ्ट होते हैं तो ये है इसके लॉबी का व्यू। यहाँ से मज़ीद आगे आएंगे, राइट साइड पे लिविंग एरिया और फर्दर इसका प्लान है। पहले हम देखते हैं जी इसका ये फर्स्ट स्पेशियस बेडरूम, जिसमें सबसे पहले इसकी बेड वॉल देख लें जी। मिरर सॉफ्ट कुशनिंग का कम्बिनेशन, फ्लोरिंग यहाँ पे कम्प्लीटली वुडन की, सामने फ्रंट टेरेस भी दिया गया है। और ये है इसकी मीडिया वॉल, ऊपर लाइट ग्लोब लगाया हुआ है खूबसूरत सा, और काफ़ी बड़े साइज़ का अटैच्ड वॉशरूम, जिसमें राइट साइड पे वार्डरोब्स। अच्छा, एक चीज़ आप देख रहे होंगे इस वीडियो में कि वार्डरोब के लिए बहुत स्पेस दी गई है। नॉर्मली कई लोग कंप्लेन करते हैं कि कई घर ऐसे होते हैं कि वार्डरोब के लिए जगह हमारी कम है या इस तरह का कोई भी सीन है। तो भाई इस घर में अगर आपको सेवन बेडरूम की अकोमोडेशन मिल रही है ना, तो उसके साथ साथ आपको हर चीज़ का ख्याल रख के बनाई गई चीज़ दी जा रही है। वार्डरोब हो, फिर चाहे वो बेडरूम का साइज़ हो, फिर चाहे वो कोई भी चीज़ हो, वेंटिलेशन हो, स्पेशली वेंटिलेशन पे, क्योंकि बेसमेंट है और बेसमेंट में भी अगर आप देखें तो आपको किसी किस्म का कोई इस तरह का सीन देखने को मिलता ही नहीं है। ये है इसका फर्स्ट बेडरूम, और बेडरूम को यहाँ यहाँ से अगर आप लेफ्ट होंगे तो इसके टेरेस, और अगर यहाँ से आप देखेंगे तो ये है इसका मेन ओपन टेरेस, जिसको बारबेक्यू एरिया भी आप बोल सकते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस बनाया गया है। एंड इधर से जब आप बाहर आते हैं तो ये है जी कुछ इस तरह का व्यू इसके लॉबी का। मैं नीचे तक दिखा देता हूँ आपको, ये देखें। और यहाँ फर्दर पार्टीशन की गई है। इधर से जब आप अंदर आए हैं तो ये है राइट साइड पे इसकी मीडिया वॉल। मैं काम करता हूँ, मैं फैंस को यहाँ से ऑफ करता हूँ, वो इसलिए क्योंकि फैंस मेरे घर में काफ़ी ज़्यादा शोर कर देते हैं और समझ नहीं आती बात की। ये देखें, इधर से अब हम देखते हैं और ये है जी स्लाइडिंग विंडोज़, ये इसका ओपन टेरेस है, सामने फायर किट बनाई हुई है। और बल्कि मैं यहाँ से एक सेकंड, हाँ ये खुला हुआ है, ये देखें नीचे इसकी फ्लोरिंग देख लें और सीटिंग कैपेसिटी यहाँ पे आपको मिल जाती है। यहाँ कॉर्नर पे वाटर टैप भी दिया गया है और उसी के साथ फायर किट को बनाया गया है। और ये देखें काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, सॉरी काफ़ी ज़्यादा स्पेस है माशाल्लाह। सो, ये है इसका ओपन टेरेस। और इधर से जब आप बाहर आते हैं तो अब आपको प्रॉपर व्यू मिल रहा होगा इसकी खूबसूरत मीडिया वॉल का। इसकी मीडिया वॉल देखें कितनी ज़बरदस्त है। स्टोरेज के लिए यहाँ पे जगह भी बनाई हुई है, यानी आप डेकोरेशन के आर्टिकल्स वगैरह अगर रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। यहाँ टाइल का जो साइज़ है ना वो चेक करें, कितना बड़ा साइज़ का यहाँ पे यहाँ लगाया हुआ है। और सेंटर में खूबसूरत ब्रास की जो स्ट्राइप है ना वो ऑब्वियसली इन्हेंस कर रही है इसकी ब्यूटी को, और नीचे स्टोरेज के लिए भी आपको जगह मिल जाती है। और सेम इसी तरह अब हम चलते हैं आगे, इसके दो बेडरूम्स देख लेते हैं। एक बेडरूम इसके सामने है और एक ये बेडरूम है। पहले हम ये बेडरूम देख लेते हैं जिसमें फ्लोरिंग कम्प्लीटली वुडन की है, और ये है जी इसके luxurious bed wall, glass work है और डार्क स्टोन है, लाइट ग्लोब्स हैं और मोल्डिंग का काम भी इसमें किया गया है। यहाँ से आगे आते हैं तो राइट साइड पे अटैच वॉशरूम, जिसमें जब आप इसमें एंटर होते हैं तो वेरी राइट पे है जी इसकी वार्डरोब की स्पेस, ये वेंटिलेशन पर्पस के लिए विंडोज़, और ये है इसका वॉल फिटेड कमोड, साथ में ये है इसका क्यूबिकल शावर रूम, ये है इसकी वैनिटी, और उसी के साथ ऊपर ओवल शेप में यहाँ पे मिरर को लगाया हुआ है। बैक साइड पे आप चेक कर रहे हैं कि खूबसूरत ड्रॉप लाइट। मज़ीद यहाँ से आगे आएंगे तो इधर सामने आपको विंडो दी गई है, आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं अपने ओपन टेरेस को, और ये है जी आपकी मीडिया वॉल। मज़ीद आगे आएंगे तो लेफ्ट साइड पे इस घर का ये सातवां बेडरूम जो कि फर्स्ट फ्लोर का थर्ड बेडरूम है, इसकी भी बेड वॉल आप चेक करें कितने डिफरेंट पैटर्न पे बनाई गई है। बैक साइड पे वुडन का वर्क है और ग्लास है, और आगे अगर ये चाहते तो पैसे बचाने के लिए ये काम इतना ही कर सकते थे, इतनी भी बेड वॉल अच्छी लगनी थी, लेकिन उन्होंने एक चीज़ को इन्हेंस किया कि आगे जो खूबसूरत सा एडिशन किया ना, ये देखें मैं आपको करीब से दिखाता हूँ, ये चेक करें, बहुत खूबसूरत लग रहा है और ऑब्वियसली इन्हेंस कर रहा है इस बेड वॉल की ब्यूटी को। और उसी के साथ वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ ऑब्वियसली, ये इसकी मीडिया वॉल है, और यहाँ से लेफ्ट साइड पे इसका अटैच वॉशरूम वुडन टेक्सचर में इधर आपको मिल जाता है जी इसकी फ्लोरिंग, और यहाँ राइट साइड पे क्यूबिकल शावर रूम। और ये बड़ी कमाल की जगह है, मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकेंड, ये देखें इसका ये जो वैनिटी की स्पेस है ना, ये देखें कितनी ज़बरदस्त तरीके से बनाई गई है, बड़ा यूनिक और डिफरेंट सा डिज़ाइन है। और सामने वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए विंडोज़ भी आपको मिल जाती हैं, क्यूबिकल शावर रूम के साथ ही इसकी वैनिटी है, और वो है इसका वॉल फिटेड कमोड, एंड ये है जी इसकी वार्डरोब की स्पेस। सो व्यूअर्स, ये है ओवरऑल इस घर का हाउस टूर। इस घर की डिमांडिंग प्राइस और लोकेशन सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। सोलह करोड़ पचास लाख रुपए की डिमांड के साथ ये घर मार्केट में आ चुका है और कंप्लीट ए प्लस कंस्ट्रक्शन के साथ इस घर को कंस्ट्रक्ट किया गया है। एक बहुत ही क्रेडिबल ऑनर है इस घर के, जिनका मार्केट में एक बहुत ही अच्छी एक इमेज है और उन्होंने इससे पहले जितने भी घर कंस्ट्रक्ट किए हैं, जो भी काम किया है, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई भी किसी किस्म की कोई कंप्लेन या इस तरह की चीज़ सुनने को मिली ही नहीं है। और उनकी तरफ से इस घर को ऑब्वियसली कंस्ट्रक्ट किया गया है। इस घर के विजिट के लिए और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर है zero three double two zero four zero five seven five one. अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और मेक श्योर property locator को सब्सक्राइब और चैनल को लाइक ज़रूर कर लें ताकि इन फ्यूचर आपको मजीद खूबसूरत घरों की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। बहुत शुक्रिया।